दोस्तों नमस्तार मैं रमनीक वेग आपके समक्षुन और दोस्तों यहां मैं संत्रे के जो आउश्दिक गुण हैं इन से आपको अव्ड़त पराना चाहता हूँ दोस्तों हम लुग संत्रा तो बड़े शौक से खाते हैं चाहिए यह संत्रा हो यह कीनू हो मौसंदी हो यह सब सिट्रस जुउक कि आंतरगत आते हैं जानी की जो खटे फल हैं, उन के अंतरगत आते हैं, तो दोस्तों कभी क्या हमने गोर किया है कि इसमें और शुदिक गोर कितने सारे हैं, इसमें केलशियम, पोटाशियम, मैगनीशियम, खनेच पदात बहुत हैं विटामिन सी इसमें भरकूर होती है इसमें सॉलेबल फाइबर यानि की घुलनशी रेशा पेक्टिन बहुत अच्छा होता है तो दोस्तों याद रखिए अक्सर मैंने देखा है लोग जब हमारे जो भाई बहन जब संतरा खाते हैं मैंने देखा है वो सफेद जो अच्छा होता है ना उसको निकाल देते हैं तो वो खोस्ते हैं ये वाइट वाइट है अंदर जो धागा माफिक है ये तो बेकार है परन्तु वो बहुत महत्वपूर है क्योंकि प्रेक्टिन सॉलेबल फाइबर यानि की घुलनसी रेशा तो उसी सफेद जो अंदर मिलता ह हमें सफेद धागे के समान उसमें होता है तो उसको जरूर खाईएगा उसको मत निकालिएगा दूसरी बार संत्रे में बहुत प्रेक्टिन हैं जैसे की सॉलेबल फाइबर के इलावा इसमें अंटी आक्सिडंट होते हैं जैसे की लिमोनीन हैस्पेरिडन अब ये दोनों ज रक्ती शाली अंटी आक्सिडंट हैं ये बहुत सारी बिमारियों को दूर करने में मदद करते हैं जैसे की कैंसर है डायविटीज है अस्तमा है लिवर संबंदे दो किड्नी संबंदे दो तो इन बिमारियों को दूर करने में इन अंटी आक्सिडंट का बहुत बड़ा रोल होता है तो ये दो बहुत ताकतवर अंटि आक्सिडन पहला लिमोनी और दूसरा हैस्पेरिडन हमको संत्रे में बहुत अच्छी मात्रा में मिलता है तो दोस्तों कोशिश करें कि रोज एक संत्रा तो जरूर ही खाएं अच्छा दोस्तों मैं चलता हूं और आपका दिन शुग कर दोमें टूदे खार्वबर सक्षूर का सकत्रांएधन झाल कोशी कि योजिए खाय कोश्डर कर दोस्तों मैं है झुड़ एक्छाका स्वीं और भॉरूस पूस्सिरान हो स्च्छावस है जिम ca. वैं झाल नंक्सित दुडको कि जँना पहुवता है